पर्यावरण संरक्षण के प्रति जागरूकता, एक पेड़ माँ के नाम अभियान की प्रेरणादायक पहल। आज के डिजिटल युग में, जहाँ शहरीकरण और विकास की अंधी दौड़ में हम प्राकृतिक संसाधनों का दोहन कर रहे हैं, पर्यावरण संरक्षण की दिशा में उठाए जाने वाले कदम अत्यधिक महत्वपूर्ण हो गए हैं। पेड़ों की अंधाधुंध कटाई से पर्यावरणीय असंतुलन उत्पन्न हो रहा है, जो भविष्य में गंभीर संकट का कारण बन सकता है। इसी विचार के साथ सरकार द्वारा एक पेड़ माँ के नाम अभियान की घोषणा की गई, जिसे समाज में सकारात्मक प्रतिक्रिया मिल रही है। इसी कड़ी में ECHO Foundation ने एक पेड़ माँ के नाम अभियान के तहत बेलीमोरा ऊंडाच गांव के साला में 50 पेड़ लगाए हैं। यह पहल सिर्फ एक पेड़ लगाने का कार्य नहीं है, बल्कि यह एक प्रतीकात्मक कदम है, जो हमारे समाज में पर्यावरण संरक्षण के महत्व को रेखांकित करता है। ECHO Foundation का दृष्टिकोण। ECHO Foundation पर्यावरण के प्रति अपनी गहरी प्रतिबद्धता को लेकर जानी जाती है। FOUNDATION का मानना है कि पर्यावरण को बचाना हम सभी का नैतिक कर्तव्य है। आधुनिक युग में जहाँ तकनीक और शहरीकरण की गति निरंतर बढ़ रही है, वहाँ पेड़ों का महत्व और भी बढ़ जाता है। हर साल लाखों पेड़ काटे जा रहे हैं, जिसका सीधा असर हमारे पर्यावरण और पारिस्थितिकी तंत्र पर पड़ रहा है। ECHO FOUNDATION ने अपने इस अभियान के माध्यम से न केवल पेड़ लगाए, बल्कि समाज में जागरूकता भी फैलाने का प्रयास किया। उनका मानना है कि यदि हम आज पेड़ नहीं लगाएंगे, तो आने वाली पीढ़ियों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। इसीलिए FOUNDATION विभिन्न गतिविधियों और अभियानों के माध्यम से पर्यावरण संरक्षण के प्रति लोगों को जागरूक करने में जुटी हुई है। एक पेड़ माँ के नाम की प्रेरणा। इस अभियान की प्रेरणा अत्यधिक भावनात्मक और गहरी है। माँ, जो हमें जीवन देती है, उसका सम्मान करने के लिए एक पेड़ लगाना अपने पर्यावरण के प्रति कृतज्ञता प्रकट करने का एक अनोखा तरीका है। यह न केवल हमारे समाज में माँ के प्रति आदर की भावना को बढ़ावा देता है, बल्कि हमारे पर्यावरण के प्रति हमारी जिम्मेदारी को भी रेखांकित करता है। ECHO FOUNDATION के इस प्रयास को समाज में व्यापक समर्थन मिल रहा है। लोग इस पहल में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं और अपने स्तर पर पेड़ लगाने के लिए प्रेरित हो रहे हैं। भविष्य के लिए संदेश।
ECHO FOUNDATION का यह प्रयास हमें यह सिखाता है कि पर्यावरण संरक्षण केवल एक संगठन का कार्य नहीं है, बल्कि यह हम सभी का सामूहिक कर्तव्य है। यदि हम सभी मिलकर अपने पर्यावरण की रक्षा के लिए कदम उठाएँ, तो हम आने वाली पीढ़ियों को एक स्वस्थ और सुरक्षित पर्यावरण प्रदान कर सकते हैं। एक पेड़ माँ के नाम जैसे अभियानों के माध्यम से हम सभी को यह संदेश मिलता है कि हमें अपनी धरती माँ के प्रति संवेदनशील होना चाहिए और उसके संरक्षण के लिए हर संभव प्रयास करना चाहिए। यह न केवल हमारे आज के लिए, बल्कि आने वाले कल के लिए भी आवश्यक है। ECHO FOUNDATION की इस पहल की जितनी सराहना की जाए, उतनी कम है। यह अभियान न केवल पर्यावरण संरक्षण की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है, बल्कि यह समाज में एक सकारात्मक बदलाव लाने की प्रेरणा भी है। चलो, हम सभी इस पहल का हिस्सा बनें और एक पेड़ लगाकर अपने पर्यावरण को बचाने की दिशा में अपना योगदान दें।